Hello, good evening everyone, welcome to our YouTube channel old school mentor. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का हमारा जो दूसरा टॉपिक है RIVERS OF INDIA का, वो है गंगा का टॉपिक। इससे पहले जो हमने कवर किया था वो किया था इंदस रिवर के बारे में, ठीक है। मैंने जिससे रिलेटेड आपको डिटेल से पढ़ा दिया है। आई होप आपको इंदस रिवर बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। और इससे रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चंस भी पूछे थे, तो दो बच्चे हैं जिन्होंने इसका सही से जवाब दिया है। एक है प्रिया सिंह और एक है अर्चना राजपूत, ठीक है। तो अच्छा रिप्लाई किया है, दोनों का आंसर सही है, वेरी गुड। तो उसके बाद नेक्स्ट इंदस वाटर ट्रीटी के बारे में कुछ जानकारी मैं आपको और भी बता देता हूँ। इंदस ट्रीटी वाटर के बारे में ये है कि ये जो ट्रीटी है 19, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है पूरा का पूरा, ये जो ट्रीटी साइन हुई थी ये हुई थी 1960 के अंदर, ठीक है, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। और करवाई किसने थी? वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी after 8 years of negotiation. Negotiation मतलब होता है कि, अ, 8 साल के बाद, नेगोशिएशन जनरली तौर मतलब होता है समझौता, लेकिन 8 साल के बाद जो है ये समझौता हुआ था, ठीक है। तो इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था पानी को लेके हुआ था, जिसमें से, अच्छा मैं कल आपको एक चीज और बताना भूल गया कि इंदस का जो पुराना नाम है वो सिंधु है। जिस तरीके से मैंने आपको बताया था झीलम का नाम वितस्ता है, ठीक है, चनाब का नाम जो आस्किनी है, इसी तरीके से इंदस का नाम जो है वो सिंधु है। तो इस ट्रीटी के अंडर क्या हुआ था? इस ट्रीटी के अंडर ये हुआ था कि, अ, जिसका जितना ज्यादा पोर्शन जिस कंट्री के अंदर आएगा वो उतना ही ज्यादा उसका पानी यूज कर सकता है। यानी फर्स्ट अगर हम इसकी बात करें इंदस की, झीलम की और चनाब की, इन तीनों का पानी जो है वो पाकिस्तान यूज करता है, क्योंकि इनकी सबसे ज्यादा ट्रीटी यहां से लगती है, ठीक है। और ये निकलता कहां से है? तो म-, ये मानसरोवर की पहाड़ियों से निकलता है, फिर उसके बाद जो है लद्दाख में एंटर होके इस साइड चला आता है, करा-, कराची वाली साइड, फिर कराची से सीधा अराबियन सी के अंदर गिर जाता है। तो उसके बाद मैंने झीलम के बारे में भी बताया था। झीलम के बारे में मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था, वो ये था कि झीलम का जो पुराना नाम है वितस्ता, और झीलम की सबसे बड़ी जो ट्रिब्यूटरी है, लॉन्गेस्ट लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है, वो है किशन गंगा, ठीक है, जिसको हम नीलम रिवर के नाम से भी जानते हैं, वो झीलम की सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है। उसके बाद चनाब के बारे में भी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, रावी के बारे में, ब्यास के बारे में और सतलज के बारे में हम सबके सब कवर कर चुके हैं। तो रिसेंटली इंडिया ने जो था एक नोटिस भेजा था इंडस ट्रीटी, अ, को लेके पाकिस्तान को कि आप जो है कितना पानी इसका यूज कर रहे हो, ठीक है। अ, एक ट्रेड नोटिस भेजा था, ठीक है, जिसमें काफी रिसेंटली चर्चा में था इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में, तो इसलिए मैंने आपसे पूछा। तो ये 1960 में हुई थी, सितंबर 30 1960 में हुई थी ये ट्रीटी, ठीक है। और इससे रिलेटेड और ये था कि इसका इंदस का जो पुराना नाम है वो सिंधु है।
दूसरी बात, करवाई किसने थी? वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी 13 सितंबर 1960 को। तो ये सारा का सारा मैंने इंडस से रिलेटेड आपको कुछ चीजें बताई हैं, आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आज जो है हमारा RIVERS OF INDIA का जो दूसरा वाला टॉपिक है वो है गंगा, ठीक है। आज हम गंगा के बारे में पढ़ेंगे, विद मैप के साथ पढ़ेंगे, ठीक है। उससे पहले मेरी वीडियो को लाइक कर देना और अगर कोई भी सुजेशन हो या कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना, और वीडियो पूरी देखना क्योंकि मैं लास्ट में कुछ क्वेश्चन देता हूं और जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो जो बच्चा उसका सही से आंसर देता है उसका मैं दूसरे यहाँ पे नाम भी लेता हूँ, इसलिए वीडियो प्लीज पूरी देखना, ठीक है। तो आज हम जो पढ़ेंगे गंगा के बारे में पढ़ेंगे। देखिए गंगा कहाँ से निकलता है? गंगा निकलती है गंगोत्री ग्लेशियर से, और जब गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है तो इसका नाम भागीरथी होता है, ठीक है। आपको ये चीजें याद रखनी है। फर्स्ट वाल इसको हम आगे और डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन आप मैप के थ्रू समझिए। बहरहाल मैं यहाँ पे भी फोकस करता हूँ, मैप को समझिए। देखिए ये वाला कौन सा एरिया है? ये हिमाचल प्रदेश वाला एरिया है, और इस साइड जो आएंगे हम ये जम्मू कश्मीर वाला एरिया, ये उत्तराखंड वाला एरिया है। तो उत्तराखंड के ऊपर से निकलती है, ठीक है। गंगा से, गंगा जो गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, जब ये निकलती कहाँ से होते हुए, अब आपको पता ही होगा ये यूपी वाला एरिया है और ये नेपाल वाला एरिया है, ये सिक्किम वाला एरिया है, और ये उत्तराखंड वाला, सॉरी उत्तराखंड नहीं, भूटान वाला एरिया है, सॉरी, ठीक है। ये भूटान है, ये नेपाल है, ये सिक्किम है। तो उत्तराखंड से गंगोत्री ग्लेशियर निकलते हुए सीधा हरिद्वार में आती है। जब इंटर यूपी में सबसे पहले जिस एरिया में इंटर होती है वो हरिद्वार है उसका नाम। तो यहां से होते हुए सीधा, अगर आपको ये मैप आता होगा तो आप बहुत अच्छे से समझ पाओगे कि गंगा कौन कौन सी सिटीज होकर निकलती है। तो देखिए हरिद्वार से होते हुए सीधा गंगा यहाँ से कानपुर वाले, ये जो देखिए मेन ऑप्शन है कानपुर, इलाहाबाद, फिर मिर्जापुर, फिर वाराणसी, फिर आरा, फिर पटना। पटना जो है बिहार में, आरा भी बिहार में है, ठीक है। फिर ये बिहार में घुस जाती है। मतलब हरिद्वार से सबसे पहले जो यूके, उत्तराखंड से निकलेगी, उत्तराखंड के बाद सीधा जो है यूपी में आएगी। यूपी में सबसे पहले जिस एरिया में एंटर करती है उसका नाम हरिद्वार है। फिर उसके बाद होते हुए सीधा इलाहाबाद, कानपुर, इलाहाबाद से होते हुए वाराणसी से होते हुए सीधा बिहार चली जाती है। बिहार में कौन से एरिया को कवर करती है? आरा को, पटना को, फिर भागलपुर को, ठीक है। देन फिर उसके बाद जो है यहाँ पे आ जाती है बांग्लादेश में। बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल, सॉरी वही एरिया में, वेस्ट बंगाल में आने से पहले गंगा जो है दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर ये बैरेज बनाती है जिसको हम आगे पढ़ेंगे, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे पूरा का पूरा ये कोलकाता, ये हल्दिया, ठीक है, ये गंगा इस साइड और ये कुछ एरिया इस साइड आ जाता है। तो आगे हम इसको और डिटेल से पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि आप मैप के थ्रू समझिए कि यहाँ से निकल रही है, फिर उसके बाद ये यहाँ देखिए मेन पॉइंट्स आपको याद रखना है, मैं आपको शेयर करके देता हूँ ये वाले पॉइंट, ठीक है। हरिद्वार, फिर हरिद्वार के बाद सीधा कानपुर। देखिए अब आप बोल रहे होंगे कि हमें सिटीज के नाम याद रखने की क्या जरूरत है। एक्चुअल में क्या है कि एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, कि उन्होंने एग्जामिनर ने एग्जाम में सीक्वेंस वाइज क्वेश्चन पूछा हुआ है। ज्यादातर जो मतलब लेवल हाई लेवल के एग्जाम होते हैं, जो ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम होते हैं, उसमें एग्जामिनर इसी तरीके से क्वेश्चन भेजता है, यानी सिक्वेंस वाइज पूछेगा कि बताइए पहले जो है अगर हरिद्वार में, अगर यूपी में जब गंगा आती है तो पहले अगर हरिद्वार में आती है, फिर उसके बाद कानपुर में आती है, देन फिर उसके बाद वाराणसी में आती है, और फिर उसके बाद मिर्जापुर में आती है। या फिर दूसरा ऑप्शन दे देगा आपको कि अगर देखो अब एग्जामिनर को एक चीज बहुत अच्छे से पता होती है कि ये मैक्सिमम बच्चे पढ़ कर गया होगा हरिद्वार के बारे में, तो आगे सिक्वेंस बहुत कम बच्चे पढ़ते हैं, इसलिए आपको मैप के थ्रू याद रखने हैं। और दूसरा ऑप्शन आपको दे सकता है कि हरिद्वार, हरिद्वार, हरिद्वार के बाद इलाहाबाद, इलाहाबाद के बाद कानपुर, कानपुर के बाद वाराणसी। एक ऑप्शन और लिख लेते हैं, हरिद्वार, हरिद्वार के बाद कानपुर, कानपुर के बाद इलाहाबाद, जिसको हम प्रयागराज भी बोलते हैं आज टाइम में, फिर उसके बाद मिर्जापुर। तो एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताइए इसमें से कौन सी सही सिक्वेंस है गंगा की, तो आपको बताइए सी वाली जो है वो राइट सिक्वेंस है। देखिए सबसे पहले हरिद्वार, हरिद्वार के बाद सीधा कानपुर, कानपुर के बाद सीधा इलाहाबाद जिसको हम प्रयागराज बोलते हैं, फिर उसके बाद मिर्जापुर, फिर वाराणसी, फिर उसके बाद आरा जो बिहार में चला जाती है, बिहार के बाद आरा, उसके बाद आरा के बाद पटना, फिर उसके बाद भागलपुर। ठीक है, तो ये सारा का सारा एरिया जो है बिहार का, फिर बिहार के इस साइड जो है ये आ जाती है इस साइड वाले एरिया में। ठीक है, तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा अच्छे से। चलिए उसके बाद नेक्स्ट जो है, ठीक है, नेक्स्ट जो है ये यहाँ पे और भी बताया गया है इसके बारे में, ये कुछ जो है इसकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में बताया गया। देखिए ये यमुना के एक्चुअल में ये जो मैप है यमुना का मैप है, ठीक है, ये यमुना का मैप है और यमुना भी यमुनोत्री ग्लेशियर से निकलेगी, लेकिन आज हम सिर्फ सिर्फ गंगा के बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो ये यमुना का है, यमुना के बारे में आपको याद रखनी है। ठीक है, इसके उसके ट्रिब्यूटरीज हैं जिसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। फिर उसके बाद अब आ जाते हैं हम, ये देखिए कुछ ये मैनेजमेंट सिस्टम है, ध्यान से देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से समझाया गया है इस मैप के थ्रू में। तो ये कुछ मैनेजमेंट इरिगेशन वाटर रिसोर्सेज हैं जो इसके ऊपर बने हुए हैं, गंगा के रिवर के ऊपर बन, बने हुए हैं, जिनको मैं किसी और समझाऊंगा, किसी और मैप के थ्रू समझाऊंगा या किसी और क्लास में समझाने की कोशिश करूंगा। फिलहाल आप नेक्स्ट चलते हैं। देखिए गंगा इंटर्स थ्रू बिजनौर, ठीक है, गंगा इंटर्स थ्रू बिजनौर, ये आपको याद रखना है। यमुना इंटर्स थ्रू सहारनपुर, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, बिजनौर वाले एरिया में और सहारनपुर वाले एरिया में इंटर हो जाती है।
अब आ जाते हैं गंगा के बारे में, कुछ थोड़ी सी डिटेल में पढ़ लेते हैं। द गंगा ओरिजिनेट्स एज भागीरथी, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि गंगा जब निकलती है गंगोत्री ग्लेशियर से, उस वक्त ये गंगा नहीं होती है, उस वक्त इसको भागीरथी बोला जाता है। From the Gangotri glacier in Uttarkashi district of Uttarakhand, ठीक है। Alaknanda river joins Bhagirathi at Devprayag. अब देखिए जो पाँच प्रयाग हैं जो एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं गंगा के रिलेटेड, ठीक है, पाँच Prayag. Alaknanda river join Bhagirathi at Devprayag, ठीक है, जब भागीरथी वहाँ से चल रही होती है तो फिर अलकनंदा आके इससे मिल जाती है। तो ये भी मैं आगे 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 जब मैं पढ़ाऊँगा तो फिर मैं बहुत डिटेल से आपको बताऊँगा कि कौन सा रिवर कहाँ पे मिल जाता है और उसका क्या नाम होता है। तो अलकनंदा जब भागीरथी से मिल जाती है तो कहाँ पे मिलती है? देवप्रयाग में मिलती है। Ganga descends from the hills into the plain area first at Haridwar, फिर it is joined by the Yamuna at Allahabad, ठीक है, नियर राजमहल हिल्स। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन बताना है कि राजमहल हिल्स जो है वो कहाँ पर है। It turns to the south east at Farakka, it bifurcates into Bhagirathi Hooghly in West Bengal and Padma मेघना इन बांग्लादेश। देखिए एक क्वेश्चन मैं गलती कर गया बताने में, मुझे डाउट लग रहा था, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि रोजे चल रहे हैं, थोड़ी सी गलती हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब झारखंड वाले जो एरिया है जब इसमें इंटर हो जाती है उसमें यहाँ बताया हुआ है, तो मैं आगे आगे आपको बताता हूँ यार, छोड़ो, बाकी जो मैंने पहले बताया वो ठीक है, गलत नहीं है वो भी, बट मैंने मैप के थ्रू नहीं बताया है, ठीक है, मतलब मैप नहीं है इसके अंदर, अदरवाइज बाकी जो मैंने बताया वो सही है, ठीक है। तो into Bhagirathi Hooghly in West Bengal and Padma मेघना and Padma मेघना इन बांग्लादेश, इसको पद्मा मेघना बोला जाता है बांग्लादेश के अंदर, ठीक है। और जो यमुना है उसका भी अलग नाम है, जिसको हम जो यमुना वाले चैप्टर में जो वीडियो में उस वहां पे डिस्कस करेंगे। It ceases to be known as the Ganga after Farakka. Brahmaputra or the Jamuna as it known here, ठीक है, मतलब अगर गंगा को बांग्लादेश में पद्मा मेघना बोला जाता है तो ब्रह्मपुत्रा को बांग्लादेश में जमुना बोला जाता है। जमुना here joins Padma मेघना, ठीक है, मतलब ब्रह्मपुत्रा भी इसके अंदर मिल जाती है। At the total length of the Ganga river from its source to its mouth measured along the Hooghly 2525 kilometre बन जाती है इसकी टोटल लेंथ। तो गंगा की बात हो रही है। देन फिर उसके बाद अब हम नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं। आ, ये फराका बैरेज है जो मैंने आपको बताया था कि जब झारखंड से जब आगे जाती है, देखिए नेक्स्ट वाली स्लाइड में ध्यान से देखना है, it turns to the south east, यानी साउथ की तरफ फिर ईस्ट की तरफ चले जाती है। देखिए आप ध्यान से देखिए, मैं आपको बताता हूँ मैप के थ्रू साउथ ईस्ट में कैसे एंटर हो जाती है।
ध्यान से देखना इसको। It turns to the south, पहले ये जा रही है साउथ की तरफ, फिर ये इस तरफ चली जाती है, यानी इस इस साइड, ठीक है। थोड़ा सा एरिया यहाँ जो जहां पर ये मिलती है ना, उसको हम फराका बैरेज बोलते हैं, फराका बैरेज। और फराका बैरेज की इमेज आके मैंने लगाई हुई है, ठीक है, जहां पर जो है दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। गंगा की बात हो रही है, ये देखिए ये फराका बैरेज है, ठीक है। इसका नाम है वेस्ट, आपको जनरली तौर पे याद रखना है कहां पर है, वेस्ट बंगाल के अंदर है, बस आपको इतना ही या, या नाम याद रखना है। ये तो इसलिए लगाई हुई ताकि आपको याद रहे ये, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं फिर, आ, अब हम पढ़ते हैं पांच प्रयाग के बारे में। पांच प्रयाग के बारे में आप ध्यान से पढ़ना है इसको। देखिए, Alaknanda river meets the Dhauli Ganga, Alaknanda river meets the Dhauli Ganga river at Vishnu Prayag, the Nandakini river at Nand Prayag, the Pindar river at Karn Prayag, the Mandakini river at Rudra Prayag and finally the Bhagirathi at Dev Prayag to form the main stream the Ganga. मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जब गंगा गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, फिर उसके बाद जब भागीरथी इसके साथ मिल जाता है तो ये गंगा बनना शुरू हो जाती है। अब देखिए वहां पे ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में कि बताइए कहाँ पर जो है भागीरथी आके गंगा के साथ मिलती है, या अलकनंदा जो है कहाँ पर आके रात आके भागीरथी के साथ मिलती है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है और आपको मैं इसकी ट्रिक भी बताता हूं अभी नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। The concept of पांच प्रयाग, जिनको हम पांच प्रयाग बोलते हैं। देखिए Vishnu Prayag where the river Alaknanda river Dhauli Ganga, ठीक है, आपको इसको डव के नाम से याद रखना है, Dove, D A V, Dove, Dove school है ना, स्कूल का भी नाम होता है डी ए वी डव, ठीक है। तो जब विष्णु प्रयाग जो है अलका सॉरी जो अलकनंदा रिवर जब धौली गंगा से मिल जाता है तो क्या कहाँ पे विष्णु प्रयाग बनता है। Nand Prayag where river Alaknanda meets Nandakini, ठीक है। अब नान, आपको नान से याद रखना है, नान, ठीक है, यानी जब अलकनंदा रिवर जो है नंदाकिनी से मिलती है तो नंद प्रयाग बनता है। फिर उसके बाद कर्ण प्रयाग, जब where river Alaknanda meets Pindar, Pindar ये सारे सारे रिवर के नाम है, नंदाकिनी, धौली गंगा, पिंडार, ये सारे जब जिसके भागीरथी से मिल जाते हैं ना, उनका नाम है अलकनंदा जो है इनका नाम मिल जाते हैं ये। देखिए अलकनंदा मीट्स पिंडार, तो क्या नाम इसको आपने याद रखना, पाक, ठीक है, पाकिस्तान के साथ आपको नाम याद रखना है। फिर उसके बाद रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग अलकनंदा मीट्स रिवर मंदाकिनी, ठीक है, तो इसको आपने याद रखना है राम के नाम से, राम, ठीक है, यानी जब अलकनंदा मंदाकिनी के साथ मिल जाती है तो रुद्रप्रयाग बनता है। फिर लास्ट में देवप्रयाग, ठीक है, और जब देवप्रयाग को आपको ऐसे भी याद रखना है बैड, देखो बैड कहने का मेरे वो वो मतलब नहीं है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि गलत मतलब नहीं निकालना है। बैड का मतलब ये आपको ट्रिक बता रहा हूं, अगर आपको आ जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आते तो ट्रिक से आप याद कर सकते हो, ठीक है। तो भागीरथी जब अलकनंदा जो जब भागीरथी से मिल जाती है तो देवप्रयाग में आके मिलती है तो गंगा बन जाती है।
The principal tributaries of the Ganga are Yamuna, Damodar, Sapta, Kosi, Ramganga, Gomti, Ghaghara and Son. ठीक है, इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं गंगा की। The river after travelling a distance of 2525 kilometre from its source meet the Bay of Bengal. फिर उसके बाद कहाँ पे गिर जाती है? बे ऑफ बंगाल में। और इंडस रिवर कहाँ पे गिर जाती थी? अरेबियन सी के अंदर। तो ये सारा का सारा जो था, ये आई होप मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया होगा। आपको ये पांच प्रयाग बहुत अच्छे से याद होने चाहिए, ये एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है। और उसके बाद ट्रिब्यूटरीज का आपको नाम याद रखना है। तो गंगा की कौन कौन सी ट्रिब्यूटरी है एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। यमुना, दामोदर, सप्ता, कोसी, रामगंगा, गोमती, घाघरा एंड सन। ठीक है, तो ये सारे के सारे जो है इसके ट्रिब्यूटरीज हैं गंगा की। अब ये कौन कौन सी ट्रिब्यूटरी हैं, लेफ्ट हैं राइट हैं, उनको हम आगे वाले किसी क्लास में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज के लिए आप इतना ही रखिए, ठीक है। और आज का जो क्वेश्चन है, आज का जो क्वेश्चन है वो ये है, आपने मुझे बताना है कि जो RIVERS वेस्ट साइड फ्लो करते हैं वो कौन कौन से हैं, नर्मदा और तापी को छोड़ के, नर्मदा और तापी को छोड़ के, ठीक है। और मुझे इन दो के अलावा आपने मुझे और बताने हैं कि इन दो के अलावा और कौन कौन से रिवर हैं जो वेस्ट साइड फ्लो करके अरेबियन सी के अंदर घिरते हैं, इन दो को छोड़ के, ठीक है। ये दो नहीं बताने, इनके अलावा और मुझे बताने कि और कितने रिवर ऐसे हैं जो सारे जो अरेबियन सी के अंदर गिरते हैं। देखिए मैक्सिमम रिवर जो है ना वो बे ऑफ बंगाल में गिरते हैं, जैसे गंगा हो गई, यमुना हो गई, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा हो गई, सारे के सारे जो है इस साइड गिरते हैं। लेकिन कुछ रिवर जो हैं वो उस साइड गिरते हैं अरेबियन सी के अंदर। तो आपने मुझे बताना नर्मदा और तापी को छोड़ के और कौन से रिवर हैं जो अरेबियन सी के अंदर गिरते हैं, ठीक है। तो <clears throat> बाकी इंडस के बारे में आई होप मैंने आपको अच्छे से पढ़ा दिया होगा। आपको पता है इंडस के बारे में मैं बहुत अच्छे से कवर करवा चुका हूँ, इसकी ट्रिब्यूटरीज भी कवर करवा चुका हूँ, इसके माउंटेन्स के बारे में कवर करवा चुका हूँ। मैंने आपको बताया था कि जब इंडस रिवर जो है निकलती है तो लद्दाख में जो है, लद्दाख और ज़ंस्कार की पहाड़ियों के बीचों बीच से होकर निकलती है, ठीक है, इंडस रिवर। तो इंडस का पुराना नाम जो है सिंधु है, ठीक है। और इसकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में कवर हम बात कर चुके हैं, जिसकी जो लेफ्ट और राइट ट्रिब्यूटरी दोनों के बारे में डिस्कस हम कर चुके हैं। तो आई होप आपको आज का अच्छे टॉपिक अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको नहीं आया तो कोई बात नहीं, कल हम इसके बारे में और डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चलिए तब तक के लिए हम इस टॉपिक को यहीं पे छोड़ देते हैं, ठीक है। तो thank you, best of luck, love you all.